सुबह होते ही कड़ी धूब और फिर दोपर होते तक तो सड़कों पर पूरा सन्नाटा पटना सहित पूरे बिहार में इन दोनों गर्मी का कुछ यही हाल है पटना का तापमान 44 डिगरी से 42 डिगरी तक पहुँच गया है इधर जूस या शर्बत की दुकान पर आने जाने वारे लोगों की फीड लगी रहती है आप लोगों को प्लासेट में बताया जाते होंगे अभी बढ़ देखिये कैसा वातव रहना है अगर ऐसे ही रहा तो छुटी घर देना चाहिए जो होता है उसमें लोगों को बाहर जाने के लिए सक्त माना क्या गया है क्या को गर्मी किसे फादर ने शिक लिखाए कि धूप से बचो थोड़ी गर्मी तो है लेकिन बचना है उससे हम रूपको प्रफूल स्लीप कपड़ा पहन और गर्म हवा से बचना और उतना धूप में नहीं जाना है जाते है इसकुल छुटी हो जाए तो अच्छा है बच्चे को बहुत गर्मी लगती है इसकुल आने में अस्थानी लोगों की माने तो गर्म हवा से लूप और आखों में जलन सहित कई दिक्कते हो रही है और खास कर स्कुल जाने वाले बच्चों को इस बढ़ती गर्मी का सामना करना पड़ रहा है अभी की सती देख कर मई जून में होने वाली गर्मी का अंधाजा लगाना और भी मुश्किल दिया है अभी हम लोग देख रहे हैं और 44 डिग्री जो हो रहा है दो पहर में हो रहा है हम लोग देख रहे हैं समानत है तो इसकुल की टाइमिंग अभी गटाई गई है दस बच कर 45 मिनट तक ही स्कुल खुलेंगे सुबह से और 10 बच के 45 मिनट के बाद कोई सरक्षिडिक गतिविदी नहीं रहेगी इसको अभी हम लोग ने लागू किया है और हम लोग नजर रख रहे हैं अगर आवो सकता होगी ता आगे करवई करेंगे 1990 के दसक में एक हिंदी फिल्म आई थी उस फिल्म का गाना बहुत लोके प्रिये था जेट की दुपहरी में पाउं जले हैं सेयां पाउं जले हैं तो फिर नायका कहती है कि जेट की दुपहरी में गर्मी लगे हैं रानी गर्मी लगे हैं वाकई में ये जेट का महिना है और पटना के इन सरकों पर अगर आप चलेंगे तो ना सिर्फ आपके पाउँ जलेंगे बलकि आपको गर्मी भी लगेगे। हाना कि ये हाल सिर्फ पटना का नहीं है बलकि पूरे बिहार का है जहां पर आस्मानी पारा चोवालिस के पार पहुंचने को आतूर है और इस भीसन गर्मी के बावजूद लोग सरकों पर इसलिए हैं क्योंकि उन्हें रोजी रोटी की तलास है हाना कि अन्दिनों की बाती अब दीरे दीरे सरकों पर भीर थोरी कम होती जा रही है और जैसे जैसे जेट और ज्यादा तपता जाएगा गर्मी और ज्यादा बढ़ती जाएगी और इन सरकों पर आपको भीर भी दीरे दीरे कम नजर आती जाएगी मौसम बिभाग का यह दावा है कि मई के महने में बिहार में इस बार तापमान 48-49 डिक्रित तक पहुंच सकता है और वाकई में मौसम बिभाग का यह प्रवानुमान अगर सही साबित हुआ तो अंदाजा लगाईए कि आदमी गर्मी में किस तरीके से जीवन यापन करेंगे इतना ही नहीं पटना सहित बिहार के कई लाकों से या भी जानकारी मिल रही है कि वहां का वाटर लेवल भी काफी नीचे जा रहा है और लोग पानी के लिए तरही माम किर्स्थिती में हैं लिहाजा हम भी आपसे यह अपील करेंगे कि अगर आपको इस गर्मी में बहुत जादा काम ना हो तो घर से बाहर न निकलें पानी जादा से जादा पिएं और अगर आप बाहर निकलते भी हैं तो ठंड का सहरा जरूर लिचे क्योंकि गर्मी है ना सिर्फ बहचे नी बढ़ेगी बलकि ये गर्मी जान लेवा भी है पटना से अपने सेवगी मनिबुशन के साथ इसके राजीव समचार प्लस